दोस्तो बैतूल जिला की इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि बैतूल जिला की ऐसे जानकारी और आपको किसी भी वीडियो में नहीं मिलेगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं भारत का हरदन इस्थली कहे जाने वाला बैतूल जिला मध्य प्रदेश रज के दच्छिन में इस्थित है बैतूल जिला नरमदापुरम संभाग के अंतरगत आता है इसका गठन 1956 में हुआ था बैतूल जिले का कुल छेत्रफल 10,043 वर किलो मीटर है जो की मध्य प्रदेश में चौथा इस्थान है बैतूल जिला उत्तर में नरमदा की घाटी और दक्छिन में बरार का मैदान वह सत्पुडा परवत स्रंखलाओं में फैला हुआ है जिले में परवत स्रंखलाओं को चार भागों में विवाजत भी किया गया है सत्पुडा परवत स्रंखला, तावा मोरंड घाटी, सत्पुडा पठार मध्य भाग, ताप्ती की घाटी बैतूल जिला मध्य प्रदेश राज के चार जिलों से घिरा है जिन में उत्तर में हुसंगावाज जिला, पष्चिम में खंडवा जिला, पूर में छिंदवाडा जिला, तथा उत्तर पष्चिम में हरदा जिला, वा दच्छिण में महाराश्राज इस्थित है बैतूल जिला पहले मराठा सामराज के आधिपत्त में था लेकिन सन 1818 के बाद मराठो ने इसे इस्ट इंडिया कमपनी को सौब दिया जिस कारण इस्ट इंडिया कमपनी ने 1826 में इस छेत्र को विधिवत रूप से अपने कबजे में ले लिया और वैतूल जिला के मुलताई छेत्र पर अपनी च्छावनी बना ली घोडा डोंगरी आंदोलन बैतूल जिला से ही प्ररंभ हुआ था जो आदिवाजी आंदोलन के रूप में जाना जाता है और 1930 में अंग्रेजों के विरुद जंगल सक्त्यागरह गंजन सिंग कोरकू के नित्रत में यहीं हुआ था बैतूल जिला में दस तहसीलें बैतूल, मुलताई, आमला, भैंसदेही, आठनेर, साहपूर, घोडा डोंगरी, चिचोली, भीमपूर वा प्रभात पट्टन हैं तरथा 1344 गाउं वा 17 पुलिस स्टेशन हैं बैतूल जिला की जन संख्या, दो हजार गेरा की जन गड़ना के अनुसार 15,67,247 थी, जिसमें 7,99,721 पुरुस वा 7,55,026 महिलाएं थी बैतूल जिले का लिंगा नुपात प्रती एक हजार पुरुसों में 970 महिलाओं का रहा है वा साथ छर्ता दर 68,9,0 पुरुसत थी बैतूल जिला की प्रमुख नदियां ताप्ती, तवा, माचना, वर्धा, बेल, मुरंड वा पूर्णा है ताप्ती दच्छन की प्रमुख नदियों में से एक है इसका उदगम बैतूल जिला के मुलताई तहसील की सत्पुड़ा परवत स्रेणियों से हुआ है ताप्ती नदी को पुराणों में सूर्य पुत्री का नाम भी दिया गया है ताप्ती नदी पूर से पश्चिम की योर लगभग 740 किलो मीटर की दूरी तैंकर खंबात की खाड़ी में जाकर मिल जाती है ताप्ती की प्रमुख सहायक नदियां पूर्णा, गिर्णा, पंजारा, वा बोरी है ताप्ती का उद्गम बचमढ़ी के महादेव परवत की काली भित पहाड़ियों से हुआ है यह होसंगावाद के समीप नर्मदा नदी में मिल जाती है इसकी लंबाई 172 किलो मीटर है तवा नर्मदा की सबसे बड़ी सहायक नदी है और तवा की सहायक नदियों में मालनी वा देवना है बैतूल जिला सिंचाई एवं अनुपयोग के लिए होसंगावाद जिले में बने तवा पर्योजना से लाभानवित है इस बांध का निर्माण 1978 में हुआ था बैतूल जिला में काली वा गहरी दोमट मिट्टी पाई जाती है जिस कारण यहां पर मुक्तह, मक्का, धान वा गेहों की फसनों का उतपादन होता है बैतूल जिला में कोईला वा ग्रेफाइट खनिज पाया जाता है बैतूल जिला मज्ध प्रदेश में सरवाधिक ग्रेफाइट उत्पादक जिला है बैतूल जिला में साहपुरा के पाथर खेडा छेतर में कोईले का भंडार मिला था बैतूल जिला में हस्ट सिल्प टिगरिया करा काफी विक्सित है यहां परबट हुए पर्स कुशन कवर आधिका निर्मान किया जाता है इसके अलावा यहां धातु सिल्प कढ़ाई वा लकडी का काम भी होता है बैतूल जिला में घोरा डोंगरी रेलवे स्टेशन के पास सरनी सहर में सत्पुडा थर्माल पावर प्लांट भी इस्थापित है जो यमपी पीजी सीयल के कोईला आधारित विजली सन्यंत्रों में से एक है इसकी पहली गाई उनीस सो सरशट में इस्थापित की गई थी सत्पुडा पावर प्लांट की छमता तेरा सो तीस मेंगावाट की है यह प्लांट पाथर खेड़ा के कोईला वात तावा नदी के पानी का व्योग करता है सरशट पुडा थर्मल पावर प्लांट मध्ध प्रदेश वर राजस्थान का सम्रित उपकरम है बैतूल जिला में मध्ध प्रदेश की पहली टीसू कल्चर लैव है तथा यहां महिला एवं बाल विकास प्रस्टन संस्थान भी है बैतूल जिला से होकर NH69 राश्टी राजमर गुजरता है बैतूल जिला के अमला में भारती वाईव सेना की सैनिक छावनी है बैतूल जिले का कुल वन छेतर 4041 वर किलो मीटर है जिसमें 2853 वर किलो मीटर का छेतर संदच्छित है बैतूल एक आदिवासी बाहुल जिला है यहां पर कौरकू जनजाती पाई जाती है कौरकू का अर्थ होता है मानवों का समूह कौरकू जनजाती बैतूल जिला के अलावा होसंगावाद, छिंदवाड़ा वासिवनी जिलों के अनेक गामों में निवास करती है कोरकु जन्जाती बैतूल जिला की दच्छिण में सत्पुड़ा परवत छेत्रों में निवास करती है कोरकु जन्जाती की प्रमकुफजातियां बोवई, पठारिया, दुलारिया, मुहासी, भवारी, रूमा, नहाला, वा बोडोया आदी है कुकुरू बैतूल की सबसे उची चोंटी है इसकी उचाई समुद्र तल से गेरा सो सैंतिस मीटर है इस स्थान पर कुरू जनजाती निवास करती है इसी करण इसे कुकुरू के नाम से जाना जाता है कुकुरू से सुर्योदयवा सुर्यस्त को देखना काफी मनोरम लगता है कुकुरू छेत्र काफी का उत्पादक इस्थल भी है ताप्ती उदगम बैतूल जिले का मुलताई नगर मध्ध प्रदेश ही नहीं बलकि पूरे देश में पुन्य सलिल माताप्ती के उदगम के रूप में प्रशिद है इसे पहले मूलतापी के रूप में जाना जाता था ताप्ती नदी की महिमा की जानकारी इसकंद पुराण में भी मिलती है बाला जी पुरम भवान बाला जी के विसाल मंदिर के लिए प्रशिद है यह इस्थान बैतूल बाजार नगर पंचायत के अंतरगत आता है यह जिला मुख्याले बैतूल से 7 किलोमीटर की दूरी पर राश्टी राजमार्ग 69 पर इस्थित है बाला जी पुरम का मुख्य मंदिर 119 फिट उचा है तथा इसका निर्माण 1 NRI सोम वर्वाने करवाया था मंदिर में भगवान राम के जीवन से जुड़ी बिविन घटनाएं प्रदर्सित हैं इनके अलावा यहां वैश्णव देवी का मंदिर है जहां कृतिम जर्वना वा कृतिम मंदाकनी नदीवी बनाई गई है बाला जी पुरम में हर साल वसंद पंचमी पर यहां एक बड़ा मेला आयोजित किया जाता है बाला जी पुरम मंदिर पूरे भारत में पांचमे धाम के रूप में अपनी पहचान बना रहा है साल बड़ी बैतूल जिला की जनपत पंचायत प्रभात पटन के अंतरगत आने वाला गाउं साल बड़ी मुक्तागिरी महान जैन तीर्थ मुक्तागिरी बैतूल जिला के भैस देही विकास खंड में इस्थित है यह अपनी सुन्दरता रमणियता और धार्मिक प्रभाव के कारण लोगों को अपनी और आकरसित करता है इस इस्थान पर दिगंबर जैन संप्रदाई के बामन मंदिर हैं इन मंदिरों का संबंध स्रेणीग बिम्बिसार से बताया जाता है जहां मंदिर में भगवान पार सोनाथ की साप्त फटिक प्रतिमा इस्थापित है जो सिल्पकार का एक बेजोड नमूना है काली भीत अभिरन्य यह अभिरन्य बैतूल जिला में काले भालू के समच्छन के अलिए प्रस्तावित किया गया है इनके अलावा बैतूल जिला में खेलडा दुर्ग, मलाजपूर, सेरगठ का किला, मलाज में गुरू साहब की समाधी आधि प्रमुख पर्टन इस्थाल है समारोह आधि रंग जनजाती महोत्सव आधिवासी दिवस के उप्लक्ष में आधि रंग जनजाती महोत्सव मनाया जाता है इसके अलावा कुकुरू एडवेंचर स्पोर्ट्स महोत्सव वा तापती महोत्सव भी आयोज़त किये जाते हैं वेंजन बैतोल जिला के प्रमुठ विंजन में महाराश्ट्रियन थाली हुआ पूरन पोली सरवाधिक लोप्री है दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर इस वीडियो में बैतोल जिला से जुड़ी कोई भी बात छोड़ गई है तो हमें कमेंट वाक्स में जरूर बताएं मिलते हैं नेस्ट वीडियो में